तो दोस्तों 30 नवंबर 2020 को बिटकॉइन ने अपना वो हाईएस्ट पीक पॉइंट देखा जो दिसंबर 2017 से पहले कभी सोचा भी नहीं गया था। इसकी हिस्ट्री में भी जाएंगे, प्रेजेंट में भी देखेंगे और फ्यूचर में होल्डिंग क्या है cryptocurrency की, ये सब कुछ इस वीडियो में कवर करेंगे और आपको ये समझ आएगा कि क्या आप इस इन्वेस्टमेंट क्लास में खुद को देखते हैं या नहीं। तो आइए शुरू करते हैं। फ्लैशबैक में चलते हैं। अगर हम बात करें 2017 की, बिटकॉइन ने अपना हाईएस्ट प्राइस पॉइंट देखा था उन्नीस हज़ार सात सौ तिरासी डॉलर। उस समय प्रोफेशनल्स और एमेच्योर्स, मतलब नए और पुराने लोग एक स्टैंड ले चुके थे और कह रहे थे कि अब हमें cryptocurrency को सीरियसली लेना चाहिए। इससे पहले इसको सीरियसली नहीं लिया जाता था। ये सपना ज़्यादा टिका नहीं, इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में वॉलेटिलिटी देखी रही है और अभी भी आगे चल के भी ऐसा हो सकता है कि ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी आ जाए। इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट ने एक ही दिन में, जी हाँ, एक दिन में अपनी वैल्यूएशन का 25% वैल्यू खो दिया और ओवरऑल लेवल पे 2018 के अंतिम दिनों में इसकी वैल्यू चार हज़ार डॉलर से भी नीचे आ गई, उन्नीस हज़ार सात सौ तिरासी से चार हज़ार डॉलर से भी नीचे। तो एक तरीके से बिल्कुल ये प्रोडक्ट फेलियर के रूप में देखने लगा और इसके फ्यूचर पे भी काफ़ी लोगों को अब डाउट हुआ। अब एमेच्योर्स और एक्सपर्ट्स कहते थे कि हम डायरेक्शन कौन सी पकड़ें, इस प्रोडक्ट को सीरियसली लें या ना लें। बिटकॉइन 2016 में अगर जाएंगे तो कुछ सौ डॉलर का था, 2008 में कुछ सेंट्स का था, मतलब एक डॉलर का भी नहीं था, उससे भी कम वैल्यू का था। और आज की तारीख में बीस हज़ार डॉलर इसने देखा है। प्रेजेंट में आते हैं, आज की बात करें तो तीसरी एनिवर्सरी जब हुई तो उन्नीस हज़ार आठ सौ सतवंजा डॉलर जैसे आपको बताया अभी देखा है इसने। ये साल इकहत्तर सौ डॉलर से ये शुरू हुआ था और अक्टूबर में इसने अच्छा खासा प्रॉफिट देखा और अपने इन्वेस्टर्स को भी अच्छा खासा प्रॉफिट दिलाया। लेकिन इसके बावजूद इस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट क्लास को एक वोलेटाइल क्लास के रूप में देखा जाता है। कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि कुछ सालों में प्रॉब्ली बाय 2021 के एंड में ये साठ हज़ार डॉलर तक चला जाए और कुछ लोगों का कहना है कि एक लाख डॉलर की वैल्यू भी ये देख सकता है। लेकिन कुछ लोग इतने श्योर नहीं हैं, वो देखते हैं कि 20 से 30% इसका ऊपर नीचे मार्केट में रहता है और ये फ्लक्चुएशंस शायद इसको पचास हज़ार डॉलर तक लेके जा पाएँ, उससे ज़्यादा नहीं। लेकिन वो भी इस चीज़ को लेके बुलिश ही हैं। अभी कोई भी एक्सपर्ट या बिगिनर या किसी भी लेवल का इन्वेस्टर इसको गिरता हुआ नहीं देख रहा। मार्केट का ट्रेंड क्लियर है कि चाहे हाई जाए चाहे लो, ये एक पॉइंट पे हाई प्राइस पॉइंट को टच करता है, वहाँ टिक जाता है और उसके बाद थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जाएगा, लेकिन फिर अगला हाई अपना देखना शुरू कर देता है। इसी तरीके से cryptocurrency का एक बिहेवियरल ट्रेंड रहा है। लेकिन इतने सारे विश्वास का रीज़न क्या है? एकदम से cryptocurrency एक बहुत बड़ा प्रोडक्ट क्यों देखा जाता है?
इसके पीछे है राज, इसके पीछे है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। जो रिटेल इन्वेस्टर या ट्रेडर होता है ना, उसकी जो ट्रस्ट फैक्टर होता है कुछ खास नहीं होता, लेकिन जब किसी प्रोडक्ट के पीछे एक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर पड़ जाए तो सबकी नज़रें उसकी तरफ हो जाती हैं। अब एक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 2020 का राइज के साथ ही जैसे ही कोविड आया है, उसके पास कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट क्लास रहा ही नहीं जहाँ पे वो विश्वास कर सके और जो उसको बुलिश रिटर्न्स प्रोवाइड कर सके। Real estate down, stock market down था, इसलिए cryptocurrency एक ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट के रूप में देखा जा रहा है आज की तारीख में और पिछले कुछ महीनों से ऑलरेडी देखा जाता रहा है। तो इस पर्टिकुलर रीज़न के कारण मीडिया अटेंशन भी बहुत मिला है इस प्रोडक्ट को और इसके कारण बहुत सारा अटेंशन मिला, डिमांड बढ़ा, प्राइस बढ़ा। और उसका दूसरा रीज़न है सप्लाई प्रॉब्लम। अब बिटकॉइंस लिमिटेड ही हैं। cryptocurrency में ये सेगमेंटेशन का प्रॉब्लम रहता है कि एक लिमिटेड प्रोडक्ट वैल्यू ही है, इसमें ज़्यादा नहीं निकाल सकते। हालांकि इसमें माइनिंग का ऑप्शन रहता है कि माइन की जा सकती है, लेकिन उसका भी एक लिमिटेड वॉल है, उसके ज़्यादा आगे वो भी नहीं। तो अगर सप्लाई लिमिटेड है, डिमांड ज़्यादा, तो प्राइस पॉइंट बढ़ेगा ही। इसलिए आगे के कुछ महीने एटलीस्ट इसका ट्रेंड बुलिश ही रहने वाला है। हिस्ट्री देखी, प्रेजेंट देख रहे हैं और फ्यूचर में भी ये प्रोडक्ट जो है वो मोस्ट लाइकली अच्छा ही रहेगा। लेकिन अभी इंडिया में इसको सेबी के अंडर नहीं लाया गया है, इसकी इन्वेस्टमेंट लीगल कर दी गई है, लेकिन इन केस कुछ दिक्कत होती है तो you can not bang the doors of either the courts और द सेबी कि आप उसको हेल्प करें। आज की तारीख में सेबी आपको मदद नहीं करेगा अगर आप स्टक हो जाते हो तो, क्योंकि इंडिया के रेगुलेशन के अंडर नहीं है। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ही इस इन्वेस्टमेंट क्लास में पैसा लगाएं। अभी की तारीख में, आज की तारीख में फाइनली ये प्रोडक्ट एक सीरियस प्रोडक्ट के रूप में देखा जा रहा है, लेकिन ये कब तक रहता है ये देखने वाली बात है। आपको क्या लगता है cryptocurrency या बिटकॉइंस में क्या आपने इन्वेस्ट किया है, और अगर आपने किया है तो आपका एक्सपीरियंस क्या रहा है और आगे क्या देखते हैं, ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। अभी के लिए इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सबके साथ। ये प्रोडक्ट सबको पता होना चाहिए, कुछ अलग चल रहा है यहाँ पे। और अर्थ Digital Blogger को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा स्टॉक मार्केट के साथ जुड़े रहने के लिए। Thank you so much, bye bye.